Hello friends, welcome to our channel Knowledge 247। So friends, आज हम लोग नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर बढ़ रहे हैं। आज हम लोग कुछ नए रूल्स पढ़ेंगे और लास्ट में उन रूल्स, उन कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं। सो, आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला कॉन्सेप्ट आपका क्या है। पहला कॉन्सेप्ट आपका है nouns repeated with preposition are always used in singular form. It means, इसका कहने का मतलब ये है आपका इस कॉन्सेप्ट का कि अगर दो नाउन आपके प्रीपोजिशन से जुड़े हों, noun first plus preposition plus noun second, तो वहाँ पर जो आप लोग ये नाउन हैं इनका हम ऑलवेज सिंगुलर में यूज करेंगे, कभी भी प्लूरल नहीं बनाएंगे। क्या करेंगे, इनको हम लोग सिंगुलर में यूज करेंगे, कभी भी प्लूरल नहीं बनाएंगे। आपके सामने एग्जाम्पल भी लिखे हुए हैं, कौन-कौन से ऐसे वर्ड हैं। डोर टू डोर हो गया, आर टू आर हो गया, डे बाय डे हो गया, एक्सेट्रा वर्ड्स। ऐसा नहीं कि यही इतने ही सारे वर्ड्स हैं, बहुत सारे वर्ड्स हैं, लेकिन आप समझ लीजिएगा जब दो नाउन दिए गए हों और प्रीपोजिशन से जुड़े हों तो उसको हम लोग किस में यूज करते हैं, सिंगुलर में यूज करते हैं, उसका प्लूरल नहीं बनाते हैं। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं, आपके एग्जाम में कैसे पूछेगा, किस प्रकार से एरर डिटेक्शन आएगा, इससे रिलेटेड वो देख लीजिएगा। लिखा हुआ है speakers after speakers came on the stage of perform, speakers after speaker came on the stage to perform. तो यहाँ पर देखिएगा क्या एरर आ रहा है। अभी अभी आपने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था कि दो नाउन दिए हों और उनके बीच में लगा हो आपका प्रीपोजिशन, तो उसका हम प्लूरल नहीं बनाते हैं। तो यहाँ पर स्पीकर्स आफ्टर स्पीकर्स लिखा हुआ है जो प्लूरल में है, इसलिए इसको हम किस में बनाएंगे, सिंगुलर में। बात करते हैं हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की कि आपका नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या कहता है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आपका है apostrophe S can be used with living things but in case of non living things it is replaced by of. मतलब जो आपका पहले जानते हैं कि अपोस्ट्रॉफी एस होता क्या है। जब हम किसी भी चीज़ का, किसी भी वस्तु का, किसी भी थिंग्स का पोजीशन शो करते हैं तो उसमें हम अपोस्ट्रॉफी एस लगाते हैं। क्या लगाते हैं, अपोस्ट्रॉफी एस। और कब लगाते हैं, इसको हम केवल लिविंग थिंग्स में लगाते हैं। किस में लगाते हैं, लिविंग थिंग्स में। अगर वहीं पर बात आपकी नॉन लिविंग की हो, नॉन लिविंग थिंग्स की, तो वहाँ पर हम पोजीशन शो करने के लिए ऑफ का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं, ऑफ का। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ राम्स बुक, जैसे यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, राम्स बुक, राम की बुक, राम की किताब। तो राम बुक का पोजीशन शो करने के लिए यहाँ पर अपेस्ट्रॉफी एस का यूज किया गया है। किसका यूज किया गया है? अपेस्ट्रॉफी एस का यूज किया गया है। जो आपका यहाँ पर ये राम है ये लिविंग है, इसलिए हमने इसका पोजीशन शो करने के लिए अपेस्ट्रॉफी एस लगाया है। यहीं पर अगर हम नीचे वाले एग्जाम्पल को देखें तो लिखा हुआ है लेग ऑफ द चेयर, मतलब जो चेयर आपका कैसा है, नॉन लिविंग है, इसलिए इसका पोजीशन शो करने के लिए हमने किसका प्रयोग किया है, ऑफ का। ऑफ का यूज हमने इसका पोजीशन शो करने के लिए किया है। हमारा कहने का तात्पर्य ये है, इसका मतलब ये है, जब भी क्वेश्चन में आप लिविंग थिंग्स का पोजीशन शो करेंगे तो वहाँ पर अपेस्ट्रॉफी एस लगाएँगे और नॉन लिविंग का पोजीशन शो करेंगे तो वहाँ पर हम ऑफ का यूज करेंगे। बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, इस नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट कॉन्सेप्ट कहता है one of, most of, half of, some of, etcetera words. Etcetera words अगर आपके क्वेश्चन में आए हैं तो उसके साथ हम ऑलवेज प्लूरल नाउन का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? प्लूरल नाउन का। लेकिन जो हमारी वर्ब होगी वो कैसी होगी? सिंगुलर होगी। कैसे? एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए आपकी कोई बास्केट है और इसमें बहुत सारे फल रखे हुए हैं, बहुत सारे एप्पल्स मान लीजिए रखे हुए हैं, तो हम इसको क्या बोलेंगे? अब मान लेते हैं इन्हीं एप्पल्स में से एक एप्पल आपका क्या हो गया, खराब हो गया। क्या हो गया? खराब हो गया। तो हम बोलेंगे all of the apples is rotten. क्या बोलेंगे? सॉरी, बोलेंगे one of the apples is rotten. मतलब एप्पल कितने हैं? बहुत सारे हैं, इसलिए हम उसके लिए नाउन कैसा यूज करेंगे? प्लूरल यूज करेंगे। लेकिन खराब कितना हुआ है? ओनली वन, इसलिए जो वर्ब यूज करेंगे वो कैसे यूज करेंगे? सिंगुलर यूज करेंगे। इसलिए कहीं भी क्वेश्चन में आपको one of, most of, some of दिखाई दे तो उस समय आप नाउन प्लूरल लेंगे, लेकिन जो वर्ब यूज करेंगे उसको सिंगुलर यूज करेंगे। बात करते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की। तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आपका कहता है कि noun expressing numbers with numerical adjectives are always used in singular form. इसका कहने का मतलब ये है, जब भी किसी क्वेश्चन में, जब भी किसी क्वेश्चन में न्यूमेरिकल एडजेक्टिव यूज हो जाएं, जैसे आपका डजन हो गया, डजन हो गया, हंड्रेड हो गया, मिलियंस हो गया, डॉलर्स हो गया, एक्सेट्रा वर्ड यूज हो और उसके पहले न्यूमेरिकल वैल्यू लगी हो वन टू थ्री फोर, तो उसको हम हरदय सिंगुलर वर्ब में यूज करते हैं। किसमें यूज करते हैं? सिंगुलर फॉर्म में। इसलिए यहाँ पर जो डजन्स है, यहाँ से हम एस को रिमूव कर देंगे, बचेगा आपका क्या? ओनली डजन। बात करते हैं अब हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आपका कहता है कि जब भी कभी भी दो नाउन, जब कभी भी दो नाउन आपके एंड से जुड़े हों, किससे जुड़े हों? एंड से जुड़े हों और उनका संबंध किसी एक चीज़ से हो। जब कोई दो नाउन एंड से ऐड हों और उनका रिलेशन ओनली वन थिंग्स का हो, केवल एक की ओर डिनोट कर रहे हों, तो वहाँ पर हम लोग जो वर्ब यूज करेंगे वो सिंगुलर यूज करेंगे। कैसे? लिखा एग्जाम्पल आपके सामने लिखा हुआ है, bread and butter, time and time, rice and curry. ध्यान रखिएगा, इनके साथ हम ऑलवेज वर्ब कैसे यूज करेंगे? सिंगुलर यूज करेंगे। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आपका कहता है a number of, a large number of, large number of etcetera words अगर आपके क्वेश्चन में आए हुए हैं तो इसके साथ आप नाउन तो प्लूरल लेंगे ही लेंगे, साथ में आप इसके साथ वर्ब भी प्लूरल लेंगे। क्या लेंगे? वर्ब भी प्लूरल लेंगे। चलिए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। लिखा हुआ है a number of student have been guided by their mentor. इसमें देखिएगा क्या एरर आ रहा है, आपको एरर बताना है। तो देखिए यहाँ पर जो आपका अ नंबर ऑफ, इसके बाद लिखा हुआ स्टूडेंट, स्टूडेंट है क्या? नाउन। तो आपका रूल कहता है जब भी आपका a number of, a large number of आएगा क्वेश्चन में, तो वहाँ पर आपका नाउन क्या होगा? प्लूरल होगा। नाउन प्लूरल तो क्या होगा? वर्ब भी आपकी कैसी होगी? प्लूरल होगी। इसलिए यहाँ पर जो आपका स्टूडेंट वर्ड है वो क्या होगा? प्लूरल आएगा। इसलिए यहाँ पर ये क्या होगा? स्टूडेंट्स होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में आए हुए हैं। Ssc के क्वेश्चन कुछ आपके सामने दिए गए हैं, इनको सॉल्व कीजिएगा। पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, woman after climbed to speak against the present political situation of Bihar in the meeting. इसमें समझिएगा, यहाँ पर लिखा वुमेन आफ्टर वुमेन, इसमें क्या एरर आ रहा है? एरर आपको बताना है।
देखिए अभी आपने पहले ही क्वेश्चन में पढ़ा हुआ है, पहले ही कॉन्सेप्ट पढ़ा है कि जब दो नाउन आप प्रीपोजिशन से ऐड हों तो उनका हम लोग कभी प्लूरल नहीं बनाते। तो यहाँ पर जो वुमेन वर्ड लिखा हुआ है ये आपका प्लूरल है, तो इसका सिंगुलर क्या होगा? वुमेन होगा। राइट कर लीजिएगा, इसको सही कर लीजिएगा। बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है the customer handed over a hundred rupees note to the shopkeeper. इसमें एरर बताना है आपको, क्या एरर आ रहा है इसमें देखिएगा। तो देखिए इसमें लिखा हुआ है रुपीज, तो यहाँ पर क्या होगा? हंड्रेड रुपी नोट होगा। क्या होगा? रुपी नोट होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। लिखा हुआ है one of the problem with you is that you do not come in time. इसका आंसर कीजिएगा, बताइएगा इसमें क्या एरर आ रहा है, आपको एरर बताना है इसमें। तो देखिए इसमें आपका जो लिखा हुआ है, पहले कॉन्सेप्ट में आपने पढ़ा था, जब भी कभी वन ऑफ द आ जाए, वन ऑफ, जब भी कभी आपको वन ऑफ द कभी भी किसी भी क्वेश्चन मिल जाए तो उसके साथ जो आपका नाउन होगा वो प्लूरल आएगा और जो वर्ब होगी आपकी वो कैसी होगी? सिंगुलर होगी। आपने पहले कॉन्सेप्ट में ये रूल क्लियर कर लिया था, उसी से रिलेटेड ये आपका एरर आया हुआ है। तो इस एरर में आप क्वेश्चन में देखिए, आप लिखा हुआ one of the problem, problem आपका है क्या? नाउन है। नाउन कैसा होगा अगर वन ऑफ द लिखा है तो प्लूरल होगा। तो यहाँ पर प्रॉब्लम ना करके क्या करेंगे? प्रॉब्लम्स करेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। लिखा हुआ है all the girls students of the college are advised to sit in the girls common room. इसमें एरर बताइएगा, क्या एरर आ रहा है। देखिए आपने पिछली क्लास में एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था कंपाउंड नाउन का, उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। देखिए कैसे लिखा हुआ ऑल द गर्ल्स स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्या लिखा हुआ? गर्ल्स स्टूडेंट। जो आपका गर्ल्स स्टूडेंट ये कैसा नाउन है? ये कंपाउंड नाउन है। और आपको पता है कंपाउंड नाउन का प्लूरल कैसे बनाते हैं। जब कंपाउंड नाउन में प्लूरल कैसे बनाते हैं तो कंपाउंड नाउन जो मेन वर्ब होता है उसमें यस या ईएस लगाकर हम प्लूरल बनाते हैं। तो गर्ल्स स्टूडेंट का प्लूरल क्या बनेगा?
गर्ल स्टूडेंट्स बनेगा, क्योंकि यहाँ पर मेन वर्ड है वो आपका स्टूडेंट है, तो स्टूडेंट्स का प्लूरल बनाएँगे ना कि गर्ल का। गर्ल से हम एस को रिमूव कर देंगे तो आपका जो पूरा सेंटेंस है वो बिल्कुल राइट फॉर्म हो जाएगा। तो राइट सेंटेंस आपका क्या बनेगा? All the girl students of the college are advised to sit in the girls common room. बात करते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आपका कहता है the majority of women teachers are persuading to are persuading the principal to consider their demands. इसका आंसर कीजिएगा। इसके बाद कुछ ये आपके एक्सेप्शन दिए गए हैं, कुछ आपके अपवाद दिए गए हैं यहाँ पर, फिर इनकी बात करेंगे हम आज। तो यहाँ पर देखिए द वुमेन टीचर भी आपका कैसा है, कंपाउंड नाउन है। कैसा है? कंपाउंड नाउन दिया गया है। और आपको पता है वुमेन टीचर का प्लूरल कैसे बनाते हैं, वुमेन टीचर का प्लूरल कैसे बनाते हैं। आपको एक कॉन्सेप्ट समझाया था, जब कभी भी कंपाउंड नाउन का प्लूरल बनाना हो और उसमें मैन या वुमेन का जिक्र पहले हो, उसमें मैन या वुमेन का जिक्र पहले किया गया हो, तो हम दोनों नाउन का प्लूरल बनाते हैं। तो यहाँ पर वुमेन टीचर ना होकर क्या होगा, वुमेन टीचर होगा, वुमेन टीचर्स। इसके बाद हम बात करते हैं, ये नीचे कुछ वर्ड दिए गए हैं इनका प्लूरल की, इनका प्लू-, इनका प्लूरलाइजेशन करना है, इनका क्या करना है, प्लूरल फॉर्म करना है। देखिए यहाँ पर लिखा मैन लवर, तो मैन लवर ये आपका एक प्रकार का एक्सेप्शन है, अपवाद है, इसलिए हम इसका क्या बनाएँगे, मैन लवर्स होगा। क्या होगा, लवर्स होगा। इस तरह इसका मैन ईटर्स होगा, इसका वुमेन हेटर्स होगा। सॉरी गाइज, इसका क्या होगा, मैन लवर आपका, मैन ईटर्स, वुमेन हेटर्स। इसका मैन, वुमेन, मैन या मैन का प्लूरल ना बन करके इसके बाद वाले वर्ड का प्लूरल बनेगा। बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है he said that he always kept in his pocket a bundle of 100 rupees note. इसका एरर बताइएगा, इसमें क्या एरर आ रहा है।
बिल्कुल सही, यहाँ पर आपका रुपीज नहीं होगा, यहाँ पर आपका आंसर राइट आंसर होगा rupee, one hundred rupee note. बात करते हैं नेक्स्ट हम, आपके कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर नंबर्स दिए गए हैं, कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स दिए गए हैं जिनको सिंगुलर टू प्लूरल फॉर्म करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सिंगुलर प्लूरल फॉर्म है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन अधिकतर एग्जाम में पुटअप होते हैं, तो इनका आंसर कीजिएगा। पहला आपका लिखा फंगस, तो फंगस का प्लूरल क्या होता है बताइएगा। तो फंगस का प्लूरल आपका फंगी होता है, F U N G I. Note करते जाइएगा। दूसरा आपका लिखा हुआ है लोकस, लोकस का होता है लोशी। तीसरा आपका लिखा हुआ है रेडियस, इसका होता है radii, R A D double I. बात करते हैं स्लैबस की, तो इसका प्लूरल फॉर्म आपका स्लैबी होता है। क्या होता है? स्लैबी होता है। बात करते हैं फोकस की, तो फोकस का आपका फोकी होता है, एफ ओ सी आई। हम बात करते हैं इसके नेक्स्ट कैक्टस की, तो इसका कैक्टी होता है, C A C T I. Cactus का प्लूरल कैक्टी होता है। बात करते हैं अगर हम बात करते हैं अब डाई की, तो डाई क्या होता है? डाइज। इस तरह माउस का आपका माइस होता है, ये तो आप जानते ही हैं। नेक्स्ट स्लाइड देखिए, आपका स्टेडियम लिखा हुआ है, स्टेडियम का स्टेडिया होता है, S T A D I A, stadia. बात करते हैं हम नेक्स्ट फिनोमिनन की होता है, फिनोमिना की होता है phenomena, P H E N O M E N A.